ये जो कंप्लेंट हमने दी है, ये इसमें कंप्लेंट नंबर हमने डाल के रखे हैं। ओरिजिनल वाली वो कंप्लेंट जो हम वहाँ देते हैं, जो साइन होगा वो वो प्रोवाइड नहीं करते। जिसमें ये आ, आ, इसमें विजिलेंस में है और क्या बोलते हैं एंटी करप्शन ब्यूरो में है। अब बात आती है यहाँ पे, ये लेटर जब फॉरवर्ड हुआ, गवर्नर साहब ने फॉरवर्ड किया कमिश्नर सेक्रेटरी को और कमिश्नर सेक्रेटरी ने डायरेक्टर को फॉरवर्ड किया कि within seven days within seven days आप अप्रूवल दीजिए एफआईआर का, जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। और अब जब हम डायरेक्टर से मिलने जाते हैं और वो कह रहे हैं कि जिस बंदे का हम नाम रख रहे हैं पर्चे में कि इन लोगों पे एफआईआर होनी चाहिए क्योंकि ये वायलेशन कर रहे हैं आर्डर की, कोर्ट के डबल बेंचों की जजमेंटों की, और कोई वैल्यू नहीं है इनके पास आरटीआई एक्ट की। आरटीआई के जवाब इनके पास पेंडिंग पड़े हैं कहीं कहीं सालों से, ये किसी को आरटीआई का जवाब नहीं देते। हाई
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक सिंह, Dainik State Samachar से। हमने आपको एक खबर बताई थी जिसमें एक शख्स ने आरोप लगाए थे कि Rehbar-E-Khel Physical Teachers में कुछ ऐसे एम्प्लॉयज हैं जिनके पास फेक डिग्रियां हैं, फ्रॉड करके डिग्रियां ली हुई हैं। उसके बाद हमें लगा था कि शायद कोई Action होगा, लेकिन अब तक देखने को नहीं मिला है। कुछ ऐसे आदेश ज़रूर हुए कि किसी के पास फेक डिग्रियां हैं, फ्रॉड किसी ने किया हुआ है तो उनके ऊपर कार्रवाई की गई, लेकिन वो शायद एजुकेशन डिपार्टमेंट में थी। लेकिन इस पर एक बार दोबारा चर्चा करेंगे और वो शख्स हमारे पास दोबारा से यहाँ पर आए हैं और उन्होंने कहा कि इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, ये अब कंप्लेन जो है वो Crime Branch को भी दे दी गई है, एंटी करप्शन ब्यूरो को भी दे दी गई है और रिजल्ट का वेट कर रहे हैं कि कब कार्रवाइयाँ होंगी, क्योंकि ये जो लोग हैं, जिन लोगों ने फ्रॉड किया है, अगर वो कुर्सियों के ऊपर बैठ गए तो फिर बाकी वालों का क्या होगा जो लोग मेहनत करके आगे आ रहे हैं। म-, उस समय जो जिन शख्स से हमारी बात हुई थी वो हमारे साथ हैं, मोहम्मद खालिक, उनसे बात हुई थी। अ, ये टर्मिनेटेड एम्प्लॉय हैं, Rehbar-E-Khel Physical Teacher। अच्छा, मैं जानना चाह रहा हूँ कि पिछली बार जो हमने हमारी बात हुई, कोई असर नहीं हुआ?
असर सर, कमिश्नर सेक्रेटरी से आर्डर आते हैं डायरेक्टर ऑफिस तक, डायरेक्टर ऑफिस से जो रिप्लाई जाते हैं वापस, जिस तरह के एक्सक्यूज़ होते हैं और वहाँ पे आके जैसे उस लेटर को कोई खा खा जाता है, दोबारा कोई रिप्लाई नहीं मिलता। आप आरटीआई फाइल करो, आप फर्स्ट अपील डालो, कोई असर नहीं है। उसके बावजूद अब हमने एंटी करप्शन ब्यूरो में भी कंप्लेंट दी है, डायरेक्टर विजिलेंस में भी दी है।
हाँ, आप थोड़ा दिखा दें साथ साथ में डॉक्यूमेंट भी, ताकि सबको पता चलता चले कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है।
और उसके बावजूद एलजी एलजी साहब ने एक बार कहा था, कहीं किसी न्यूज़ पोर्टल वाले ने चलाया था कि अगर किसी भी व्यक्ति के पास कोई भी ऐसी शिकायत है, वो शिकायत करता हमारी किसी भी एजेंसी को शिकायत दे दे, एक्सेप्टेड कि मीडिया में वो फैलाए इस चीज़ को, मीडिया में बात करे। तो लेकिन हमने पहले वही प्रक्रिया की है। इससे पहले हमने शिकायतकर्ता ने शिकायत दी है ऑनरेबल एलजी साहब, एलजी साहब को दी है।
अच्छा, एलजी साहब के पास आप गए थे?
एलजी साहब के पास हम नहीं गए थे, ये हमने रिप्रेजेंटेशन दी थी वर्चुअल मोड पे, आप समझ लीजिए ऑन ईमेल।
हम्म।
दूसरी बात, हम personally doctor Arun Kumar Mehta chief secretary साहब से भी मिले हैं, उनको भी दोनों लेटर दिए हैं, वो लेटर भी फॉरवर्ड हुए।
अच्छा। हम्म।
एडवाइज़र भटनागर साहब, उनको भी दिए, उसका लेटर का फॉरवर्डिंग नहीं है मेरे पास। उसके बाद director vigilance, DIG special crime और कंसर्न जुरिडिक्शन में जिस थाने में ऑफिस काम कर रहा है उनको भी दी, वहाँ की एसडीपीओ को दी और वहाँ के कंसर्न जम्मू के एसएसपी चंदन कोहली को भी बाय मेल अब मैंने ट्रांसफ़र कर दी है। लेकिन कानून ये कहता है कि अगर किसी भी केस में कोई कंप्लेनेंट आता है, उसमें कॉग्निजेबल ऑफेंस एस्टेब्लिश होता है, तो आपको कॉग्निजेंस लेना ही लेना है, यानी आपको पर्चा करना है किसी से डरे बगैर, किसी से पूछे बगैर।
ठीक है।
लेकिन कंसर्न पुलिस स्टेशन वाले बोलते हैं कि हमारे से सुप्रीम है Crime Branch, वो Action लेगी, और Crime Branch Action लेगी, वो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करेगी। प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करने के लिए चलो भाई उनका प्रोटोकॉल है, वो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करेंगे। प्रिलिमिनरी इंक्वायरी आप करोगे, क्या जो आपको सर्टिफाइड कापियाँ आरटीआई में हम दे रहे हैं, कंक्रीट एंड सब्सटेंशियल एविडेंस दे रहे हैं आपको, जो इंडियन एविडेंस एक्ट के तहत कोर्ट के अंदर माने जाते हैं, क्या पुलिस उसको नहीं मानेगी?
हम्म।
पुलिस को पर्चा करने में क्या दिक्कत है? डायरेक्टर विजिलेंस को भी दिया है हमने, क्योंकि इसमें प्राइवेट प्लेयर भी इन्वॉल्व हैं और और इसमें प्राइवेट प्लेयर भी इन्वॉल्व हैं।
एक, एक बार दिखा भी दें साथ।
और उसके अलावा ये जो कंप्लेंट हमने दी है, ये इसमें कंप्लेंट नंबर हमने डाल के रखे हैं। ओरिजिनल वाली वो कंप्लेंट जो हम वहाँ देते हैं, जो साइन होगा वो वो प्रोवाइड नहीं करते, जिसमें ये आ, आ, इसमें विजिलेंस में है और क्या बोलते हैं एंटी करप्शन ब्यूरो में है। अब बात आती है यहाँ पे, ये लेटर जब फॉरवर्ड हुआ, गवर्नर साहब ने फॉरवर्ड किया कमिश्नर सेक्रेटरी को और कमिश्नर सेक्रेटरी ने डायरेक्टर को फॉरवर्ड किया कि within seven days विद इन सेवन डेज़ आप अप्रूवल दीजिए एफआईआर का, जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। और अब जब हम डायरेक्टर से मिलने जाते हैं और वो कह रहे हैं कि जिस बंदे का हम नाम रख रहे हैं पर्चे में कि इन लोगों पे एफआईआर होनी चाहिए क्योंकि ये वायलेशन कर रहे हैं आर्डर की, कोर्ट के डबल बेंचों की जजमेंटों की, और कोई वैल्यू नहीं है इनके पास आरटीआई एक्ट की। आरटीआई के जवाब इनके पास पेंडिंग पड़े हैं कहीं कहीं सालों से, ये किसी को आरटीआई का जवाब नहीं देते। हाई कोर्ट के आर्डर की वायलेशन में दो जजमेंटें दिखाऊंगा आपको। एक जजमेंट है, ये जजमेंट है Rakhi Sharma and others versus UT of Jammu and Kashmir, order dated, order dated है, ये है तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस, जिसमें छः लोग पिटिशनर थे।
ये कब की जजमेंट है?
ये वेटिंग लिस्ट का मामला था। इसमें डबल बेंच ने डायरेक्शन दी कि विद इन सिक्स मंथ आपको इनको ऑब्जर्व करना है, उनको नौकरी प्रोवाइड करनी है। लेकिन अब सुनिए कैसे कोर्ट के आर्डर की वायलेशन हो रही है, कोर्ट के आदेश की वायलेशन हो रही है। और यहाँ इनका क्या कहना है इस आर्डर के लिए, कहते हैं इनके लिए कोर्ट का आर्डर सुपीरियर नहीं है, इनके लिए कमिश्नर सेक्रेटरी या जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का वो ऑफिस मेमो सुपीरियर है, जो ऑफिस मेमो अपहेल्ड करके आज हमारी पोस्टों को फ्रीज किया जा रहा है अगले दस सालों के लिए Rehbar-E-Khel के लिए, वो सुपीरियर है। क्योंकि ये कोर्ट का आदेश है कि छः पिटिशनरों को आप ऑब्जर्व करो, इनको ज्वाइनिंग दो, दो हज़ार इक्कीस का आर्डर है। और विद इन सिक्स मंथ तब कहा है कि विद इन सिक्स मंथ ये इंप्लीमेंट होना। आज क्या है जी, आपसे पूछ रहा हूँ मैं, बताइए ज़रा, आज आज दो हज़ार तेईस है, तो इसमें कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट में वो बच्चे सात सात लाख रुपए, आठ आठ लाख रुपए खर्च चुके हैं, सुसाइड करने को तैयार हैं।
दो हज़ार तेईस।
उन्होंने कहा कि अब हम कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग में नहीं जा सकते। उनमें से एक लड़का शायद गया है कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग में। इन पे कंटेम्प्ट इशू क्यों नहीं हो रहा है? इन पे होना चाहिए, क्योंकि वो, वो गरीब लोग हैं, वो नहीं कंटेम्प्ट में जा रहे हैं और ये इस जजमेंट को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। इस जजमेंट का क्या असर है आप बताइए। इनके लिए कोर्ट का आर्डर सुप्रीम नहीं है, लेकिन इनके खुद के आर्डर सुप्रीम है। ये कोर्ट के आर्डर की वायलेशन।
दूसरा।
अब ये जो दूसरा आर्डर है, ये दूसरा आर्डर वो है जो मैं हमेशा मीडिया में आते हुए चलाते रहा कि डिग्री ऑब्टेन करने का गलत तरीका यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स में वो लोग अपना रहे हैं जो यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के अंदर में नौकरी कर रहे हैं। और अब कोर्ट क्या लिख रहा है कि Balbir Singh versus youth service and sports की जजमेंट है। जजमेंट अनाउंस हुई है ग्यारह एक दो हज़ार तेईस को। इस जजमेंट के अंदर क्या है? इस जजमेंट के अंदर ये है कि कुछ लोग ऐसे डिग्रियां ऑब्टेन कर रहे थे जिन्होंने अपने डीडीओ से और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर से सेटिंग करके कि आप हमें आ, क्या बेनिफिट देंगे तो हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, कहीं कमर्शियल यूनिवर्सिटियों से डिग्रियां लेके आए। डिग्रियां जब लेके आए, जिस समय प्रमोशन के लिए लिस्ट निकली तो कुछ कैटेगरियों में थे, कुछ कुछ थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी अप्लाई कर दिया। जब अप्लाई किया, डिग्री वेरी डिग्री वेरीफाई होने लगी तो उसी समय उन्होंने तनख्वाहें ली थी गवर्नमेंट से।
जब तनख्वाहें गवर्नमेंट से ली थी उसी समय में तो डिग्री कैसे लाई भैया? डिग्री भी पैसों से लाई है ना फिर। तो मतलब एक लीगल डॉक्यूमेंट आप इनलीगली लेके आ रहे हो तो वो फ्रॉड है। या तो आप 420 डिपार्टमेंट के साथ कर रहे हो, वहाँ अटेंडेंस नहीं, वहाँ स्कूल नहीं जा रहे हो, अटेंडेंस नहीं लग रही है, कोई बंदा आपकी अटेंडेंस मेंटेन कर रहा है, वो फ्रॉड कर रहा है डिपार्टमेंट के साथ।
ये इस जजमेंट में।
हाँ, ये जजमेंट में प्रूफ हो चुका है। मैं आप जो चीज़ ये पहले मैं मीडिया में बोल रहा था, लेकिन ये जजमेंट में हाई कोर्ट के डबल बेंच की, कैट बेंच की जजमेंट में प्रूफ हो चुका है। आप अ, अगर आपके माध्यम से कोई देखना चाहे, मैंने कैप्शन बता दी है, 20 पेज की जजमेंट है, मैं जजमेंट सारी यहाँ पढ़ के सुना नहीं सकता, लेकिन जिसमें लिखा है कि जितने भी फंक्शनरीज हैं, इसमें कुछ एम्प्लॉय भी उन्होंने कहा है कि जो रिटायर हो चुके हैं, जिनकी इसमें इन्वॉल्वमेंट थी, जो लोग कॉम्पिटेंट नहीं थे, कमिश्नर सेक्रेटरी होता है स्टडी लीव देने के लिए अथॉरिटी। तो डीडीओ कौन होता है किसी को बोलने के लिए तू पीएचडी करने चले जा, मैं देख लूंगा तेरी अटेंडेंस। और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर कौन होता है ये? लेकिन सैलरी तब नहीं, तब तक नहीं निकलती जब तक अटेंडेंस सर्विस बुक पे ना आए या ना हो। परमानेंट एम्प्लॉय है ना, Rehbar-E-Khel की तरह टेम्परेरी नहीं है। अब वही वाला जो इन्होंने अपनाया था, फिर इनको बाद में पोस्ट फैक्टो सैंक्शन मिलती है कमिश्नर सेक्रेटरी से, बाद में मिलती है। ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और मोहम्मद खालिक ने प्रायर एडमिशन करने एडमिशन करने के समय ही डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म किया था कि आप मुझे स्टडी लीव दीजिए, मेरी सिलेक्शन हो गई है। लेकिन मोहम्मद खालिक अनऑथराइज्ड एब्सेंस में टर्मिनेटेड है और वो लोग इस वक्त भी सर्विस कर रहे हैं, जबकि कोर्ट का ऑर्डर है कि उनकी सैलरियां रिकवर करो, वापस ले लो।
अच्छा, सैलरियां भी वापस लेने के ऑर्डर हैं।
कोर्ट का आदेश है कि जिन लोगों ने ये किया है उनकी सैलरी रिकवर करो, वापस ले लो सैलरियां उनसे। लेकिन कोर्ट ने ये नहीं लिखा है कि उनको टर्मिनेट करो या क्या करो। वो एक हीनियस, ये एक सिविल केस है। एक होता है क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस, दूसरा होता है सिविल जूरिस्प्रूडेंस। ये एक फ्रॉड, फॉर्जरी और चीटिंग का मामला है कि अगर वो बंद व्यक्ति स्कूल में ड्यूटी नहीं कर रहा था, अपनी यूनिवर्सिटी में नौकरी कर ये आ, अपनी स्टडी कर रहा था, अपनी रिसर्च कर रहा था, तो इसका मतलब वो स्कूल नहीं गया। स्कूल नहीं गया तो सैलरी कैसे निकली? फ्रॉड है नहीं है? सैलरी कैसे निकली जब तक उसकी अटेंडेंस किसी ऑफिसर ने मेंटेन नहीं की? इशू करने वाली अथॉरिटी थी कोई, उस अथॉरिटी को देखा जाए कैसे उसको सैलरी मिली। उसके बावजूद कोर्ट आर्डर दे रहा है कि जिन लोगों ने जो इसमें विक्टिम थे उन्होंने हाई कोर्ट में जाके एक ए ओ टी ए फाइल की थी, वो टी ए नंबर ये है five nine four four oblique बीस सौ बीस में हुई और तेईस जनवरी में इसका आर्डर आता है। बीस पेज की जजमेंट है। जजमेंट अभी तक तीन महीने हो चुके हैं, तीन महीने के अंदर इम्प्लीमेंट होनी थी।
अभी तक तीन महीने में ये इम्प्लीमेंट नहीं हुई।
तीन महीने हो गए?
तीन महीने सर जनवरी की है, आज अप्रैल है,
अच्छा हाँ हो
हो गई तीन महीने। अब ये दूसरी वायलेशन है, ये भी आर्डर इनके लिए सुपीरियर नहीं है। उसके बाद आते हैं अब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। अगर ये कोर्ट बार बार लिख रहा है कि ये वायलेशन हुई है, उसके बाद भी यही काम हो रहा है,
वापस यही हो रहा है।
यही हो रहा है जो मैं आरोप पहले भी लगा चुका हूँ, आज भी। फिफ्टी परसेंट से फोर्टी परसेंट नियर अबाउट मैंने कहीं यूनिवर्सिटियों से डेटा लिया है जहाँ पे रहबर खेल वाले डिग्रियाँ ऑब्टेन कर रहे हैं और पीटी ने ऑब्टेन की हुई है विदाउट परमिशन। उसका आरटीआई में डेटा है, मैंने वो डेटा Crime Branch को दिया है, सैंपल दिए हुए हैं। उसके अलावा जो कंप्यूटराइज फेक डिग्री की मैं बात कर रहा हूँ, वो फेक डिग्री वाले इस वक्त अपने डॉक्यूमेंट डिस्ट्रॉय कर रहे हैं और वॉलंटरी रिजाइन दे रहे हैं डिपार्टमेंटों से।
वो क्यों? क्यों?
क्यों नहीं देंगे? फॉर्जरी में फंसेंगे ना। जो कानपुर यूनिवर्सिटी जहाँ पे बीपीई डिग्री का कोर्स ही एग्जिस्ट नहीं करता है,
वहाँ से ले आया डिग्री।
वहाँ से डिग्रियाँ लेके आए हैं, जम्मू कश्मीर में नौकरी ली है। और अब देखो वेरिफिकेशन का इशू आता है कि वेरिफिकेशन, भैया वेरिफिकेशन कौन कर रहा है? वेरिफिकेशन में आप चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट डिप्टी कमिश्नर को रखते हो, लेकिन वेरिफिकेशन में करवा रहा है खुद वो व्यक्ति जो नौकरी लगा है। क्यों? क्योंकि पीछे एक कमिश्नर सेक्रेटरी ने आर्डर निकाला कि विद इन वन मंथ आप हमें दोबारा से वेरिफिकेशन करके दो, जिसका चेयरमैन डिप्टी डायरेक्टर ये डायरेक्टर खुद था, डायरेक्टर खुद था। और डायरेक्टर वापस रिस्पांस में ये लिखता है कि मैं दोबारा से वेरिफिकेशन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरे को फंड्स की कमी है। अगर फंड्स की कमी है, इसका मतलब आप एक स्कूल के अंदर कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, उन बच्चों का फंडामेंटल राइट का वायलेशन होता है। राइट टू एजुकेशन हमारा फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21 के तहत, और वो फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है। एक कंप्यूटराइज्ड डिग्री होल्डर उनको कैसे पढ़ाएगा?
नहीं, पिछली बार भी हमने इस पे बात की थी, आपने बात की थी, तो कोई प्रेशर तो नहीं आप पर आया?
देखिए मेरे पे प्रेशर आए नहीं आए, मेरे को क्या प्रेशर अब डालना है? प्रेशर तो डाल दिया ना। टर्मिनेशन, एक सिंगल व्यक्ति, एक सिंगल व्यक्ति डिपार्टमेंट से टर्मिनेट है, टर्मिनेट है, लेकिन जो लेक्चर आ रहे हैं, जो कितनी सैलरी ले रहे हैं डिपार्टमेंट से, वो सैलरी भी ले रहे हैं, डिग्री भी कर रहे हैं, उन पे कोई Action नहीं है। मैंने ना कोई सैलरी डिपार्टमेंट से ली है और डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म भी किया है कि मेरी एडमिशन हो चुकी है, इतनी सैलरी, इतनी फ़ी दी है मैंने, जम्मू यूनिवर्सिटी में हुई है, इस टाइम पीरियड से इस टाइम पीरियड तक मैंने डिग्री की है। आप अगर स्टडी लीव अप्रूव करते हो तो ठीक है, नहीं करते हो तो उन्होंने नहीं की। मैं उसके बाद कोर्ट में गया, कोर्ट में से रिलीफ नहीं मिला मेरे को। कोर्ट ने कहा सिंगल बेंच ने कि ये जी टेम्परेरी पॉलिसी है। उस वक्त इन्होंने एक ऑफिस मेमो निकाला और पॉलिसी को रिवोक कर दिया।
उस पॉलिसी को रिवोक कर दिया। आप बताइए आने वाले दस साल में हमें कहाँ से नौकरी मिलेगी? पाँच सौ उनतीस पोस्टें इनके पास कुल हैं, वो फ्रीज कर दी आरईके के लिए जो तीन हज़ार व्यक्ति लगाए हुए।
वो फ्रीज हो गई।
आप बताइए तीन हज़ार में पाँच सौ व्यक्तियों को ये ऑब्जर्व कर सकते हैं? कितने बेवकूफ़ हैं वो आरके वाले भी, कि जिनको बेवकूफ़ बनाया गया कि आपके लिए हम ये फ्रीज कर रहे हैं पाँच सौ पोस्टें, अगले आने वाले दस साल में आपके लिए तीन हज़ार पोस्टें क्रिएट नहीं होंगी, तो आप क्या प्रमोशन नहीं लोगे? दो साल तो बचे हैं आप।
अच्छा, अब आप क्या चाह रहे हैं?
और जो जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं इस वक्त, उनको आप कहाँ से नौकरियाँ दोगे फिर? हर साल डेटा कंसिस्टेंसी में आपको नौकरी देनी है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी है हमें आर्टिकल 16 के तहत। आप कहाँ पे हमें हमें कहाँ ऑब्जर्व करोगे? क्या रोड मैप है इसके लिए एलजी साहब के पास? बताएँ हमें। लाए पब्लिक डोमेन में चीफ सेक्रेटरी साहब, आपने कैसे फ्रीज की ये पोस्ट?
नहीं, अब आप क्या चाह रहे हैं?
हम ये चाह रहे हैं कि एक ट्रांसपेरेंट वे से इनकी वेरिफिकेशनें हो। मैं एलजी साहब से फिर से गुहार लगा रहा हूँ कि अगर वो आर्डर निकला था, वो आर्डर इंप्लीमेंट क्यों नहीं हुआ? जो ऑफिस मेमो निकला था, उस ऑफिस मेमो के अंदर पॉलिसी को इसलिए रिवोक किया गया था कि उसमें फेक डिग्री है ओब्लिक नॉट जेन्युइन, उनको हम जी थ्रू द रिक्रूटिंग एजेंसी से पेपर लेके इन करेंगे। लेकिन आज फिर से उन, उनको आपने अपहोल्ड कर दिया। आप आ, तो एम्प्लॉयमेंट देना ही नहीं चाहते। जो उसमें लगे हुए हैं जनवन वो भी सफ़र कर रहे हैं, जो जनवन बाहर हैं वो भी सफ़र कर रहे हैं। कमर्शियल यूनिवर्सिटीज से जिन्होंने डिग्रियां ली हैं वो मज़े मार रहे हैं, घर पे बैठे हुए, उनको पता है हमारी प्रमोशन हो जाएगी। ना कोई वेरिफिकेशन हो रही है, ना ना ट्रांसपेरेंट वे से कोई चीज़ हो रही है। इवन हम यहाँ की जितनी भी एजेंसियाँ हैं उनको कंप्लेंट रिटर्न में दे चुके हैं, अभी तक पर्चा क्यों नहीं लगा? प्रिलिमिनरी इंक्वायरी सालों साल चलते रहेगी, हम बुढ़े हो जाएंगे, हम हम मर भी जाएंगे, हमारे बच्चे नौकरी ढूंढने लगे, उस वक्त Action होगा। इसमें टाइम बाउंड इंक्वायरी कीजिए। मैं एलजी साहब से गुहार लगाता हूँ, चीफ सेक्रेटरी साहब से गुहार लगाता हूँ, जैसे आप आरईटी में से आपने तेईस बंदों को निकाला, दूसरी लिस्ट क्यों नहीं प्रिपेयर हुई? अभी भी लोग हैं जिनकी वेरिफिकेशन पेंडिंग है प्रमोशन में, क्यों है? मैंने एक आरटीआई फाइल की थी, आरटीआई दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ तो कहीं आरटीआई एक्टिविस्टों को डराया जाता है कि आपको हम पीएसए लगा देंगे, लेकिन उस आरटीआई का रिप्लाई अभी तक सिर्फ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने दिया है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में नहीं दिया है। क्यों नहीं दिया है? क्योंकि आरईटी वालों ने भी, अगर यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स में आरईके की एक पॉलिसी आती है, सिमिलर रहबर ज़राअत आई, Rehbar-E-Khel आई, रहबर तालीम आई, Rehbar-E-Khel में से एक व्यक्ति टर्मिनेट होता है, उसने डिग्री की। आरईटी में भी सिमिलरली लोगों ने डिग्रियां की हैं। और रहबर ज़राअत में ये देखो, रहबर ज़राअत का इतना डेटा है मेरे पास, मैं आपको दिखाऊंगा। ये हर हर सब डिवीज़न ने मेरे को फॉरवर्ड करके दिया हुआ है डेटा, जिसमें ये ये डिग्रियां तक हैं, लोगों के नाम तक हैं। अगर किसी को लगता है ये दिखा दीजिए, इन्होंने डिग्रियां की हैं ऑब्टेन और ये नौकरियां कर रहे हैं इस समय, ये स्टेटस मिले हैं मेरे।
तो अगर इनको मिला है, एक ही देश में दो कानून क्यों हैं? मैं मैं कह रहा हूँ कि जब आ, आ, क्या बोलते हैं ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ये कहते हैं या नरेंद्र मोदी जी हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ये कह रहे हैं कि एक ही एक ही देश में दो कानून नहीं होने चाहिए तो जम्मू कश्मीर में दो कानून क्यों हैं? जम्मू कश्मीर में क्यों एक्सप्लाइट हो रही है यूथ? ऐसी पॉलिसियाँ क्यों लाई जा रही हैं जिसमें लोगों ने डिग्रियाँ की हैं, उनको डिपार्टमेंट ने ऑब्जर्व किया, वो नौकरियाँ कर रहे हैं। तो हमारे साथ ऐसा क्यों? कोर्ट की जजमेंट भी है इसमें। कोर्ट की जजमेंट भी है। मैं Majid Ali versus state of Jammu and Kashmir की एक जजमेंट है, उस जजमेंट में रहबर ज़राअत को मिला है। और रहबर तालीम ने भी ऐसे ही डीडीओ से सेटिंग करके डिग्रियाँ की हैं, प्रमोशनें ली हैं। Rehbar-E-Khel ने क्या कसूर कर दिया, उनको नहीं मिलेंगी प्रमोशन, ये परमिशनें स्टडी लीव की। और उनको क्यों, उनमें से एक ही व्यक्ति टर्मिनेट क्यों? जब टर्मिनेट करने सब करो। मैं कह रहा हूँ कि सबको टर्मिनेट करो, बाद में वो भी लड़ेंगे, उनको भी पता चलेगा कि हमारा राइट क्या है। आप बताओ सर, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है जो मैं मेंशन कर रहा हूँ लास्ट में, वो ये है। आप हमें बताइए कि आप एक व्यक्ति को शादी करने से रोक रहे हैं, उसको बच्चा पैदा करने से रोक रहे हैं, कैसे? Rehbar-E-Khel में लेडीज़ भी एम्प्लॉय होती है, क्या वो शादी नहीं करेगी? शादी करेगी तो लीव सिर्फ स्टडी लीव नहीं होती है, मैटरनिटी लीव भी होती है। तो वो मैटरनिटी या फैटरनिटी लीव वो कैसे लेगी जब आपके डिपार्टमेंट के व्यक्ति उनको कल अनऑथोराइज्ड एब्सेंट करके डिपार्टमेंट से निकाल देंगे? जब आपने लिखत में दिया है कि हमारे पास इस पॉलिसी में कोई प्रोविजन ही नहीं, सात साल तक वो बच्चा नहीं कर सकती है, ये वायलेशन है या नहीं है? मेरा क्वेश्चन है ऑनरेबल एलजी साहब से। आप बताइए आपके पास क्या रोड मैप है हमारे अगले साल, अगले दस साल के लिए, हमें कहाँ से एम्प्लॉयमेंट दोगे? आपने पोस्टें फ्रीज कर रखी है, सभी लोग पीटी पीटी की चौबीस पोस्टें आई, ये क्या बोलते हैं, फिजिकल एजुकेशन लेक्चरर की चौबीस पोस्टें आई, उन चौबीस पोस्टों में सारे लोग ऑब्जर्व नहीं हो सकते। पीटीआई की ਬਵੰਜਾ पोस्टें हैं, उसमें भी सारे लोग ऑब्जर्व नहीं हो सकते हैं। आप बताइए पीटी की परमानेंट एजुकेशन, ये फिजिकल लेक्चरर, ये टीचर की पोस्टें सिर्फ फाइव टू नाइन हैं, पाँच सौ उनतीस पोस्टें हैं, वो आपने फ्रीज कर दी Rehbar-E-Khel के लिए। तो रहबरे पच्चीस हज़ार डेटा अनएम्प्लॉयड यूथ है जो रहबरे, जो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में स्पेशलाइजेशन में डिग्रियां M P Ed, B P Ed, B P E करके हैं इस वक्त जम्मू कश्मीर में। और आने वाले पच्चीस, आने वाले दस सालों में कितना डेटा होगा और आने वाले दस सालों में आप Rehbar-E-Khel को ऑब्जर्व नहीं कर सकते हो। मैं गारंटी लिख के देता हूँ इतनी पोस्टें क्रिएट नहीं होंगी जब तक आप जिन स्कूलों में जिस पोस्ट के अगेंस्ट वो लगे हैं उनको कन्वर्ट नहीं करोगे परमानेंट में। तो आप उनको क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो कि आपके लिए ये वाली पोस्टें हैं? मैं उन बंदों से भी कहना चाहता हूँ, वो मुझे क्रिटिसाइज़ करते होंगे, सोचते होंगे ये हमारे पीछे लगा है। मैं उनसे ये मैसेज देना चाहता हूँ, आपको ये लॉलीपॉप दिया गया है, आप ऑब्जर्व नहीं हो सकते उन पोस्टों में आ, जब तक आपकी कन, आपको कन्वर्ट नहीं किया जाएगा परमानेंट में। और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है, ये भी ध्यान में रख लेना कि जो किसी पोस्ट के अगेंस्ट नहीं लगा है, ये सुप्रीम कोर्ट की डेली वेजर के मामले में जजमेंट आ चुकी है, वो लोग परमानेंट नहीं होंगे, ये दिमाग में बात रख लेना। इसके लिए एलजी साहब को रोड मैप लेके आना पड़ेगा। ये पीछे मैं एपी लगने गया, वहाँ पे कितनी छः हज़ार तनख्वाह दोगे आप एक मास्टर्स को या पीएचडी स्कॉलर को? किस जगह लगना है आप हमें बता दो, किस जगह लगना है? जेके पे जेके एसएसबी आपका पूरे एलिगेशनों से लिप्त है, कहाँ पे लगना है?
चलो शुक्रिया, शुक्रिया हमसे बातचीत करेंगे।
शुक्रिया जी आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
ये इस बार ही नहीं, इससे पहले भी इन्होंने इस पर बात की थी, लेकिन ये सब बातें मीडिया तक कैसे पहुंच जाती हैं? उससे पहले जैसे ये बोल रहे हैं कि एलजी साहब ने कहा था और इन्होंने उनके कहने अनुसार एजेंसियों को एजेंसियों को कंप्लेन भी दी है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। और जो डायरेक्शंस माननीय कोर्ट की तरफ से दी गई हैं वो भी इम्प्लीमेंट नहीं की गई हैं। तो हमें लगता है कि थोड़ा सा इस पर चिंतन किया जाए और ये भी वेरीफाई किया जाए कि कौन से लोग हैं जो फ्रॉड फेक डिग्रियां लेकर यहाँ पे घूम रहे हैं। अगर है ऐसा तो फिर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? इस खबर के ऊपर आप प्रतिक्रिया भी रखें और देखते रहें Dainik State Samachar। मुझे और मेरे सहयोगी राजीव गुप्ता को दें इजाज़त। नमस्कार।